हेलो दोस्तों, welcome to my channel gardening with chinu minu. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको मैंगो पर किस तरीके से cleft grafting की जाती है उसके बारे में फुल डिटेल्स बताएंगे। फ्रेंड्स, मैंगो पर cleft grafting करने के लिए प्लांट को कुछ तीन से चार फुट ऊंचाई में इस तरीके से आपको किसी धारदार चीज़ों से अच्छे से काट लेना है फ्रेंड। फ्रेंड, उसके बाद आते हैं हम सायन के ऊपर। सायन हमें इस तरीके से लेना है फ्रेंड, थोड़ा सा मोटा वाला सायन लेना है और जिस पर कि न्यू ग्रोथ निकल के बाहर आती हो फ्रेंड। तो सायन को सबसे पहले स्टेरिलाइज करना बहुत ज़रूरी है। सायन में भी बाहर का जो फंगस वो लगे होंगे, तो आप किसी सिस्टमेटिक या कंटैक्ट फंगिसाइड आप ले लीजिए, उसमें सायन को अच्छे से पाँच से दस मिनट कर तक दबा के अच्छे से धो लीजिए। तो मेरे ख्याल से आप थोड़ा सा सार्फ वाला जो फंगिसाइड आता है फ्रेंड, उसमें दोनों ही है, सिस्टमेटिक है, कंटैक्ट है, उसमें आप धो लीजिए। उसके बाद जो भी टूल्स हम यूज करेंगे grafting पे, उसे सबसे पहले अल्कोहल या आग से या सैनिटाइज़र से अच्छे से स्टेरिलाइज कर लेना है फ्रेंड, क्योंकि इसमें भी बैक्टीरिया या फंगस हो सकते हैं जो हमारे सायन को ख़राब कर सकते हैं फ्रेंड। उसके बाद फ्रेंड, हमने जो स्टेरिलाइज किया हुआ चाकू या कोई भी कटर से या grafting नाइफ से आप जो प्लांट से एक गहरा कट लगाए, कुछ इस तरीके से सीधी तरीके से गहरा कट लगाए। आपको ध्यान देना पड़ेगा फ्रेंड, ये जो सॉफ्ट वुड वाला जो क्लेफ्ट है फ्रेंड वो ही कटना चाहिए, अंदर जो हार्ड वुड वाला पोर्शन है वो कटना नहीं चाहिए। उसके बाद उसे इस तरीके से धीरे धीरे हल्का कर लेना है, जैसे कि हमारा सायन अंदर तक अच्छे से बैठ जाए। आपको ध्यान देना पड़ेगा फ्रेंड, इस तरीके से हल्का करने के वक्त ये जो हमारा छाला है वो कट या फट नहीं जाए। तो उसके बाद आते हैं सायन के ऊपर। सायन को आप वी शेप में कुछ इस तरीके से आप छील लीजिए फ्रेंड। फ्रेंड, आप जब भी सायन ले थोड़ा सा ध्यान रखें फ्रेंड, आप अगर नए नए grafting कर रहे हो फ्रेंड, तो सायन जो ले रहे हो उसको आप सात दिन तक प्लांट में रखने दीजिए। उसका वो डीफोलिएज कर लीजिए, उसका सारा पत्ता जो है पत्ते को रिमूव कर लीजिए और प्लांट में सात दिन तक या आठ दिन तक इस तरीके से रखने दीजिए। रखने से होता क्या है फ्रेंड, इसका जो टिप पोर्शन होता है उस टिप पोर्शन पे ये स्टार्च जुगाड़ करके जमा करने लगता है, जैसे कि इसका जो न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो चुके। तो वो वाला सायन लेने से ये अच्छे से, बहुत अच्छे से ग्रोथ निकल के बाहर आता है फ्रेंड। तो हमने तुरंत ही सायन ले लिया है, तो हमारे पास टाइम नहीं था फ्रेंड, लेकिन आप उस तरीके से सायन लीजिए। फिर उसे इस तरीके से आप ये देख सकते हैं फ्रेंड, थोड़ा सा लूज किया हुआ हिस्से में इस तरीके से सायन को धीरे धीरे अंदर के तरफ दबाइए। आप बहुत ज़्यादा जोर लगाइए नहीं, नहीं तो हमारा सायन ख़राब हो सकता है फ्रेंड। तो इसी तरीके से हम तीन कट लगाएंगे, तीनों तरफ तीन सायन हम बिठाएंगे फ्रेंड। तो चलिए हम तीनों तरफ तीन सायन हम बिठा लेते हैं फ्रेंड।
फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं हमने तीनों तरफ तीन सायन अच्छे से बिठा लिया है। अब करना क्या है फ्रेंड, इसके ऊपर आपके पास अगर grafting टेप है तो grafting टेप आप इस तरीके से बांध लीजिए। अगर grafting टेप नहीं है तो इस तरीके से हमने जो पॉलीथीन सीट, जो पॉलीथीन का सीट आता है उसे काट कर पतला एक इंच या दो इंच पतला काट कर उसे लिया हुआ है। इस तरीके से आप इसको भी रैप कर लीजिए, जैसे कि बाहर का एयर मॉइस्चर इसके अंदर नहीं जा सके और अंदर का बाहर भी नहीं आ सके। तो इस तरीके से अच्छे से एयर वाटर टाइट करके आपको बांध लेना है और grafting को भी ये मजबूती भी प्रदान करेगा फ्रेंड। तो इस तरीके से बांध लीजिए फ्रेंड। उसके बाद जो बीज का हिस्सा है जिसको हमने काटा हुआ था, उस हिस्से में थोड़ा सा फंगिसाइड इस तरीके से आप लगा लीजिए, जैसे कि यहाँ पर फंगस का इन्फेक्शन नहीं हो सके फ्रेंड। आप अच्छे से ये चारों तरफ फंगिसाइड से इसे ढक लीजिए, क्योंकि हम इसे अगर बंद कर देंगे तो इसके अंदर फंगस इन्फेक्शन हो सकता है, तो इसलिए आप फंगिसाइड लगा लीजिए। उसके बाद फ्रेंड किसी पॉलीथीन सीट इस तरीके से जो पॉलीथीन आता है, पॉलीथीन को आप अच्छे से इसके ऊपर इस तरीके से ढक लीजिए फ्रेंड। पॉलीथीन का सीट देकर ढक लीजिए। पॉलीथीन देने से फ्रेंड होता क्या है, इसके अंदर एक ग्रीन हाउस जैसा एनवायरनमेंट क्रिएट होता है, क्योंकि इसके अंदर जो प्लांट हमने काटा हुआ है उससे थोड़ा सा वाटर एवापोरेशन होता है और इसके अंदर मॉइस्चर मेंटेन रहता है, जैसे कि हमारा सायन सूखता नहीं है और बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है। तो इसी तरीके से आपको कुछ 15 से 20 दिन के लिए इस तरीके से छोड़ देना। फ्रेंड्स, अभी grafting किए हुए कुछ 16 डेज हो चुका है और हमारा grafting किस तरीके से है और सक्सेस हुआ है कि नहीं हुआ है, चलिए हम इसे खोलकर आपको दिखाते हैं फ्रेंड। तो सबसे पहले हम पॉलीथीन सीट को हटा लेते हैं फ्रेंड। फ्रेंड आप ये देख सकते हैं हमारा grafting बिल्कुल सक्सेस हो चुका है। इसमें से न्यू ग्रोथ निकल के बाहर आ चुका है फ्रेंड, और ये बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ भी हो रहा है। लेकिन फ्रेंड आप ये देख सकते हैं ये जो दोनों और मैंने लगाया हुआ था, तीन grafting लगाया हुआ था, लेकिन एक ही सक्सेस हुआ है। आप ये दोनों जो देख सकते हैं इसके ऊपर सूख चुका है फ्रेंड। तो ये वाला अभी जो है सक्सेस तो नहीं हुआ है, लेकिन ख़राब भी नहीं हुआ है फ्रेंड। अब हमने एक गलती कर दिया था फ्रेंड, जब भी हमने ग्राफ्ट किया था जो पॉलीथीन सीट दिया था तो पॉलीथीन सीट थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग लेना चाहिए। हमने जो पॉलीथीन लिया था उसके ऊपर वाटर लगने के वजह से, एवापोरेशन होने के वजह से ये पॉलीथीन आके सायन पर लग गया, तो सायन का ऊपर का हिस्सा उसमें वाटर लगने से ये ख़राब हो गया। तो इसे हम ऊपर के तरफ से काट लेंगे और फंगिसाइड दे देंगे तो ये भी न्यू ग्रोथ निकल लेगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा फ्रेंड मुझे कमेंट में ज़रूर बताएगा। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलते हैं फ्रेंड, थैंक यू.